तो ये है बेसन है और ये हींग है और ये है अदरक पाउच वाला जो आता है ये पेस्ट है, और ये आमचूर है और ये है लाल मिर्च और ये गरम मसाला MDH वाला है और नमक है, हल्दी है और इसमें हम मसाला पीसेंगे। ये है मिर्चा और जीरा गोल की धनिया है और ये है सोया, इसको हम डालेंगे।
हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। थे तो आज हम कचौड़ी बनाने जा रहे हैं और ये आटा में हम अजवाइन को डाल रहे हैं और ये आटा में मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसमें नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और ये घी है, घी को मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छी तरह से हम मिला लेते हैं और कुछ टाइम के लिए इसको मिलाते ही रहते हैं। और मिलाने के बाद जब ये मिल जाता है तो आटे में घी और नमक डालने के बाद इसको हम पूरी तरह से मिला लेंगे और ये मिल गया है। मिलने के बाद ये है पूरा सॉफ्ट हो जाता है और ये लड्डू बांधने लगता है। फिर इसमें धीरे धीरे हम पानी डालेंगे दोस्तों और ये पानी हल्का हल्का ही डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम 5-10 मिनट इसको गूँथेंगे। गूँथने के बाद ये लड्डू जैसा बन जाएगा और एक डो के रूप में तैयार हो जाता है। तो कुछ इस तरह से बन जाता है और इसमें चिकने आ जाने के बाद में इसको हम कपड़े से ढक के रख देंगे ताकि ये सॉफ्ट ही रहे, आटा सूख ना जाए। और इसमें अजवाइन जो डाले हैं हल्का हल्का दिख रहा है दोस्तों, तो ये अजवाइन स्वाद के लिए डाला गया है। और इसको हम साफ कपड़ा से एक ढक देते हैं ताकि इसमें हवा ना लगे। और फिर हम कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और इसमें तेल डाल रहे हैं। धनिया और जीरा गुलकी को हम मिक्सर में पीस के पाउडर बना लिए हैं दोस्तों, तो हल्का दरदरा रहेगा। इसको हम तेल में भून लेंगे। भूनने के बाद है जो बेसन डालेंगे, ये बेसन इसलिए डाल रहे हैं ये मसाला और तेल को ये सोख लेगा और ये मसाले में जाएगा। तो दोस्तों इसमें हल्का सा हम हींग डालेंगे और हींग है तो थोड़ा सा ही है, ज़्यादा नहीं डाला जाता है। तो हम इसमें हल्का मसाला है तो हल्का ही दे रहे हैं। और ये अदरक का जो पेस्ट था तो हम इसको अदरक के पेस्ट डाल रहे हैं और नमक इसमें फिर से डाल रहे हैं दोस्तों। और कुछ मसाला बाद में भी डालेंगे, तो अभी इसको डाल लेते हैं। और हरा मिर्च है एक, इसको हरा मिर्च डाले थे। और ये है जो आलू को हम चम्मच से पूरा मेल्ट कर लिए थे और ये पानी ना छोड़े इसलिए हम पूरी तरह से इसको दोस्तों फिर आलू डालने के बाद हम इसमें नमक मिर्च डालेंगे और फिर से मसाला डालेंगे। जो हल्का सा मसाला हम रखे थे MDH मसाला था और ये हल्दी है। हल्दी के साथ साथ हम आमचूर जो था इसको आमचूर को भी डालेंगे। अभी थोड़ा सा इसको भून लेते हैं, इसके बाद में हम आमचूर डालेंगे, थोड़ा सा खट्टास लगेगा। और ये रहा आमचूर, आमचूर को डाल रहे हैं।
तो ये आलू है जो फ्राई हो चुका है और इसका कलर थोड़ा सा चेंज आ गया है और ये दिखने में भी थोड़ा स्वादिष्ट लग रहा है। और ये रिफाइंड ऑयल से थोड़ा सा हाथ में लेते हैं और इसको लड्डू बनाना तैयार कर देते हैं। और मेरा छोटा छोटा बॉल्स की तरह बन गया है। और ये बनने के बाद हम ये आटा जो रखे थे इसको आटा को हम निकाल रहे हैं और ये काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। और इसका हम बर्फ़ी की तरह से बना लिए हैं और इसको हम जैसे कि आलू भरते हैं वैसे ही ये मसाला को भर रहे हैं। और इसको हम ऐसे लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद हम ऊपर में जो होता है दोस्तों वहीं पर पकड़ के प्रेस करेंगे और ये काफ़ी अच्छा लग रहा है, सॉफ्ट सॉफ्ट। और ये रहा मेरा कचौड़ी, कच्चा कचौड़ी है। अभी तेल में डालने के बाद ये फ्राई होने के बाद कैसा लगता है आप लोग वीडियो में बने रहिए। और देखिए ये डालने के बाद खुद ब खुद ऊपर आ जाता है, पकने के बाद ये ऊपर आ जाता है। तो दोस्तों मसाला डालने के बाद हम जो इसका लॉक अच्छी तरह से करेंगे, नहीं तो ये लॉक छूटने के बाद ये मसाला बाहर आ जाता है और ये कचौड़ी फट जाएगा। तो हम इसको थोड़ा मेहनत से इसको अच्छा से लॉक कर लेते हैं और इसका जो जॉइंट है इसको पूरी तरह से हम लॉक कर लेते हैं। तो दोस्तों मेरा जो कचौड़ी है फर्स्ट बार वाला है ये निकल चुका है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। दोनों तरफ से ये पक गया है और ये खस्ता भी लग रहा है। तो दोस्तों दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है और ये खाने में कितना मज़ेदार होगा। तो हम दूसरा बार वाला भी डाल रहे हैं और ये तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, ये आँच इसका मीडियम ही होना चाहिए क्योंकि ज़्यादा गर्म होने से ये फट जाता है कचौड़ी। तो ये हल्का ही गर्म रहेगा तेल और ये हल्के हल्के आंच में पकेगा तो इसका कुछ अलग ही टेस्ट रहेगा। तो दोस्तों और ज़्यादा आंच रहने से ये जल भी जाता है। तो देखिए कुछ इस तरह से मेरा सेकेंड वाला कचौड़ी निकल चुका है और ये लास्ट कचौड़ी डालेंगे हम लास्ट में और फाइनल आप लोगों को दिखाते हैं। दोस्तों कुछ इस तरह मेरा कचौड़ी बनके तैयार है और इसमें हम ऑयल खींचेगा इसलिए हम पेपर में डाले हैं और हम थोड़ा सा चटनी भी बना रहे हैं इसके साथ खाने के लिए, या टोमेटो चटनी बोल दीजिए, ये टोमेटो चटनी को हम बना रहे हैं। और कुछ इस तरह से दिखने के लिए लग रहा है, यमी टाइप से लग रहा है। तो दोस्तों फाइनली मेरा तैयार हो चुका है, मेरा चटनी भी तैयार हो चुका है और ये कचौड़ी भी तैयार हो चुका है। तो दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करके कमेंट कीजिएगा और कुछ भी कमी होगा तो आप लोग ज़रूर से बताइएगा, हम पूरा करेंगे उसको। और मेरा कचौड़ी तैयार है, आप लोग आ जाइए खाने के लिए। khasta kachori बना लिए हैं, आटे का कचौड़ी है ये दोस्तों। वैसे तो कोई मैदा नहीं डाले हैं, ये सिर्फ आटा का ही है। आटे का भी बन सकता है और मैदा का भी बनता है। तो ये रहा मेरा आटा का कचौड़ी बनके। और वीडियो देखने के लिए thank you.